नमस्कार दोस्तो आप सबका एक बर फिर से स्वागत है हमारी चैनल शिबानी देवनात के वीडियोज में दोस्तो जैसा कि आप जानते होंगे कि हमारी इस चैनल के मद्दम से रोजगार और सरकारी योजना से समबन दित नई नई जानकरी हम देने की कोशिश करते हैं ताकि आप में से जो बेरोजगार भाई बहन है वे रोजगार पास सके आज भी मैं ठीक वैसा ही एक सरकारी योजना को लेकर आपके समने आई हूँ ताकि हमारे जो बेरोजगार मजदूर भाई और बहन है उनको फाइदा मिल सके दोस्तो असंगरित श्रमिकों के कल्लान के लिए भारत के श्रम और रोजगार मंत्रालाई ने इश्रम पोटल नाम से एक नया पोटल शुरू किया है इश्रम के लिए पंजीकरन करने वाले उमिद्वारों को एक विशिष्ट पहचान सैंखा कार्ड मिलेगा श्रम और विजनाए शुरू करने के लिए किया जाएगा दोस्तो आज हम बताएंगे कि इश्रम कार्ड के लिए उनलाइन आवेदन कौन कर सकता है इस कार्ड से आपको क्या-क्या लाब मिलेगा इसके लिए पात्रता कौन होए और इश्रम कार्ड के लिए अविशक दस्ताविच क्य जानकरी पाने के लिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजेगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजेगा ताकि वे भी इस योजना का लाब उठा सके दोस्तों जैसा कि हमने बताया कि भारत सरकार द्वारा असंकरित शेत्र के असंकरित का कामगारों की जानकारी एकतर करना और सबी मजदुरों को एडाटाबेस को एक स्थान पर एकत्रित कर एश्रम पोटल के अंतरगरत आने वाले श्रमिकों जैसे नीर्मान श्रमिक, प्रवासी श्रमिक, घरेडु कामगार, प्लेट्फरम कलाकार, क्रीशी और अन्य असंगटित श्रमीक ऐसे लोग जिन्हें किसी योजना का लाप नहीं मील पा रहा है क्योंकि उन्हें किसी सरकारी योजना के बारे में जानकारी नहीं हो पाती सरकार द्वारा इश्रमकारट पंजिकरण के बाद इश्रमकारट जारी किया जाएगा कोई भी मुझदूर सीधे योजना का लाप प्राप्त कर सकेगा और सरकार भी अलग-अलग कदम उठाएगी मजदरों की भलाई के लिए जो भी उनके पास श्रमिकों का डाटाबीस होगा यह रास्टियस्तर का पोटल देश की अर्थ वेवस्ता में बड़ी भूमी का निभाने वाले अतिस करोर आसंगटित श्रमिकों के कल्यान और उनके सुरक्षित भविश्य की कलपना करने के लिए बनाया गया है इस कार्ट के माध्धम से श्रमिकों को कोई योजना का लाब भी प्रदन किया जाएगा सभी पंजिक्रित श्रमिकों को 12 अंकों का E कार्ड प्रदन किया जाएगा जो पूरे देश में मानने होगा दोस्तों जीस तरह भारत में हर बेक्ति के पास पहचान पत्र के रूप में एक अलग आधर कार्ड नंबर होता है इसी तरह E श्रम कार्ड भी बना देगा बेक्ति को भारत के मज़दूर की पहचान इस कार्ड के माध्यम से श्रमिकों को उनके काम के आधर पर बांटा जाएगा जिससे उन्हें रोजगार उपलर्द कराने में मदद मिलेगी दोस्तों आपको बता दें कि E श्रम कार्ड के लिए आविदन करने के लिए कोई शूल की यानि फीस नहीं लिया जाएगा लेकिन अगर आप UN कार्ड में किसी तरह का डेटा अपडेट करते हैं तो आपको 20 रुपे देने होंगे यदि कोई कर्णचारी इश्रम पोटेल पर पंजिकरीत है और वो किसी दुरगतना का स्विकार होता है तो वह मित्तु या स्थाई विकलंगता पर 2 लाग रुपे के लिए पात्र होंगे अब बात करते हैं इश्रम कार्ड के लिए पंजिकरन कौन कर सकते हैं यानि इसके लिए पात्रता मांदन क्या है आविदक के आयू 16 से 69 वर्ष के बीच होनी चाहिए EPFO या ESIC का सदिस्टर नहीं होना चाहिए आविदक आयकर दाता नहीं होना चाहिए और आविदक को असंगरित शेत्र में काररत होना चाहिए दोस्तो इश्रम कार्ड के लिए जिन आविशक दस्ताविजों की जरुरत होती है वो है आधर कार्ड, बैंक पास्बूर्ट, रैशन कार्ड, बिजली का बिल, सक्रिय मोबाइल नमबर दोस्तो कामगारों को इश्रम पोटेल पर खुद को पंजिकरित करने के लिए अपने निकरतम कमन सर्विस सेंटर में संपर्ख कर सकते हैं दोस्तो इश्रम कार्ड ऑनलाइन अप्लाइ करने के लिए सबसे पहले आविदक को अफिशेल वेबसाइट पर जाना होगा जिसका लिंक है register.eshram.gov.in वहां आपको register in इश्रम लीग पर लीग करना है उसके बाद self registration page open हो जाएगा select करने के बाद अगला page खुलेगा उसमें आविदक को अपना mobile number डालना है जो आधर कार्ड से जुड़ा हुआ है उसके बाद capture code भरना होगा file करने के बाद आपको EPFO और ESIC के लिए हाँ या नही के option का चयन करना है इसके बाद send OTP पर click करना होगा अब आविदक को एक OTP प्राक्त होगा पुछे गए अनुभाग में OTP दर्ज करना है अब आविदक को अपना आधर कार्ड नमबर दर्ज करने और नियम और शर्ते स्विकार करने के लिए कहा जाएगा और submit बटन पर click करना होगा इसके बाद आपके सामने आविदन फर्म खूल जाएगा जिसे आविदक को भरना है फिर सभी दसावेज भरने के बाद आपलोड करने होगे इसे बनाने के बाद submit पर click करें और भविश्य के संधर्व के लिए आविदन पत्र के हाट को पी ले इसके बाद आपका पंजीकरन इस्रामिक पोटेल पर पूरा हो जाएगा दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तो नएने बिजनेस आइडियो सरकारी योजना और रोजगार से सम्मान दीत और जानकरिया पाने के लिए अवश्य इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें धन्यवाद जय हिंद भारत मता की जये